नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि कोई भी कमेंट करने से पहले इस वीडियो में आपको जो डॉक्यूमेंट दिखाऊँगा, जो आर्टिकल्स दिखाऊँगा, उन्हें एक बार अच्छे से देख लेना, सुन लेना, फिर कोई कमेंट करना। क्योंकि देखिए, रशिया ने जो किया है और जो कहा है ओपनली भारत के लिए, उसे जानकर शायद आपको विश्वास भी ना हो। इसलिए मैं आपको प्रॉपर आर्टिकल यहाँ पर शो करने वाला हूँ। तो चलिए बिना समय का वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि जब से अफगानिस्तान के अंदर से अमरीकी सेनाओं की वापसी हुई है, पूरा जो रीजन है वो अशांत हो चुका है। क्योंकि सभी को कंसर्न यही है कि हमारे देश में कहीं तालिबान ना जाए। उधर ईरान को यही लग रहा है, ऊपर जो तजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान है उन्हें यही लग रहा है। कहीं ना कहीं भारत के मन में भी ये डर है कि कहीं जो तालिबान लड़ाके हैं वो कश्मीर के अंदर एंटर ना हो जाएँ। और इसीलिए भारत पिछले कुछ दिनों से एक कोशिश में लगा हुआ है। कोशिश ये कि कम से कम जो पीओके में, स्क्रीन पर आप एक बार देखिए जरा ये मैप में, ये जो पीओके का रीजन है ये लगता है अफगानिस्तान की बॉर्डर के साथ में। तो ऐसे में भारत की कोशिश ये थी कि कम से कम अभी के लिए इस एरिया को सिक्योर कर लिया जाए रशिया की मदद से। रशिया की मदद क्यों? क्योंकि तजिकिस्तान को तालिबान से बचाने के लिए हाल ही में रूस ने अपनी सेना तैनात करके रखी हुई है तजिकिस्तान और अफगानिस्तान की सीमा पर। तो भारत का मुद्दा यह था कि जब अफगानिस्तान के लड़ाके कश्मीर में जाएँगे तो सबसे पहले इसी एरिया से होते हुए वो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में जाएँगे और फिर वहाँ से वो एंट्री लेंगे कश्मीर में, जो भारत का कश्मीर है वहाँ पर। तो ऐसे में अगर ये एरिया सिक्योर कर लिया जाए तजिकिस्तान की सीमा के पास वाला ही, तो कहीं ना कहीं भारत का कश्मीर भी सिक्योर हो जाएगा। और इसको लेकर भारत गंभीर प्रयास कर रहा था और भारत के विदेश मंत्री ने हाल ही में रूस की यात्रा भी की थी। लेकिन रूस ने जो किया है और जो कहा है खास करके, वो भारत के लिए बहुत ही बड़ा सेटबैक है। स्क्रीन पर आप देखिए, रूस ने बिल्कुल खुल्लम खुल्ला कहा है कि भारत रशिया के साथ किसी भी प्रकार के मिलिट्री अलायंस की उम्मीद ना करे। और इतना ही नहीं कहा रशिया ने, जो रूस के भारत में उप राजदूत हैं उन्होंने क्या कहा, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देखिए, Taliban is a reality, India should decide its own role. रूस यहां पर साफ-साफ कह रहा है कि भारत अपना खुद से देख ले, हमसे ज्यादा उम्मीद यहां पर ना करे। और ये एक बहुत बड़ा झटका है भारत के लिए। मैं मानता हूं कि रशिया को अगर भारत के साथ मिलिट्री अलायंस नहीं भी करना था कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कम से कम खुलेआम नहीं कहना था, क्योंकि अब तालिबान को पता लग चुका है कि वो अगर कश्मीर के अंदर इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश करता है, घुसने की कोशिश करता है, तो रूस भारत की मदद नहीं करने वाला। ऐसे में भारत अकेला पड़ चुका है, एक आसान निशाना है। और इसी बयान की वजह से रूस के भारत के सामने अब ज्यादा ऑप्शन नहीं बचे। भारत के पास है तीन ही ऑप्शन। पहला ऑप्शन, तालिबान से बातचीत शुरू कर दे।
दूसरा ऑप्शन ये है कि अफ़गानिस्तान की सरकार को ज़बरदस्त हथियार प्रोवाइड कराना अब शुरू कर दे। और तीसरा आखिरी ऑप्शन ये है कि जो देश भारत के अलावा तालिबान से अपने आप को खतरा मानते हैं, इसमें इसराइल भी है, इसमें ईरान भी है, बहुत सारे देश हैं, कहीं ना कहीं इनके साथ अब सामंजस्य बिठाकर एक ग्रुप बना ले जो तालिबान के इशू को रिजोल्व करें। और हाँ, भारत यहाँ पर तीनों में से कोई भी ऑप्शन ले, ये भारत के ऊपर है, लेकिन जो भी ऑप्शन ले उसे तुरंत यहाँ पर ले और जल्दी से जल्दी उसे एग्जीक्यूट कर दें, यहाँ पर समय ना लें ज़्यादा सोचने समझने का। हालांकि अब आप कमेंट करके बताइए कि रशिया ने जो कहा उस पर आपका क्या मानना है, और साथ ही तीनों ऑप्शन में से भारत के लिए बेस्ट कौन सा रहेगा, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। फिलहाल में इतना ही। Thank you very much for watching video.